नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है invest right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में भी हम लोग थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे आप लोगों के द्वारा जो कमेंट्स मुझे किए जा रहे हैं, उन कमेंट्स मैंने उन कमेंट्स में से कुछ कमेंट मैंने पिक कर लिए हैं, तो उन कमेंट्स पर डिस्कशन करेंगे। देखिए, वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव हो जाती है क्योंकि हो सकता है कि आपका कमेंट भी हो, ऐसा भी हो सकता है कि आपने कमेंट ना किया हो, लेकिन उसी तरह की कोई उलझन आपके मन में भी चल रही हो कि मुझे निवेश तो करना है लेकिन मैं कैसे करूं, इस mutual fund में करूं या ना करूं, क्या ये mutual fund मेरे लिए सही रहेगा, कितना रिस्क है, कितना रिटर्न्स है, काफ़ी कुछ हमारे मन में चलता रहता है। देखिए, उलझन दूर होनी बहुत ज़रूरी है। अगर हम लोग उलझे ही रहेंगे तो कब हम इन्वेस्ट करेंगे, और जब इन्वेस्ट करने में लेट हो जाएंगे तो कैसे अपने फाइनेंशियल गोल्स को हम अचीव करेंगे। इसलिए देरी बिल्कुल नहीं करनी है। जो भी मन में उलझन है उसका सॉल्यूशन निकालिए। ज़रूरी नहीं है कि यहीं से आपको सॉल्यूशन मिले। अगर आपको मेरी बातें अच्छी लगती है, मेरे सॉल्यूशन अच्छे लगते हैं तो कमेंट कीजिए, नहीं तो आप किसी financial advisor से भी सलाह ले सकते हैं। लेकिन उलझन को दूर करना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और लेते हैं अपनी आज की वीडियो में पहला कमेंट। चलिए देखिए, ये राम प्रसाद जी का कमेंट है। सर, मैं बीड महाराष्ट्र का रहिवासी, महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। मैंने इक्विटी में 10 साल के लिए 15 लाख रुपए lumpsum किया। ठीक है सर, जब 10 साल हो गए, इस समय कोरोना जैसा कोई समय आ गया, कोई ऐसी विपदा आ गई, जैसे कि कोरोना के टाइम में हमारी मार्केट बहुत ज़्यादा गिर गई थी, तो बाज़ार बढ़ने तक आगे 1-2 बरस तक बढ़ा सकता हूँ कि कृपया मार्गदर्शन करें। इनका सवाल ये है कि मान लीजिए इन्होंने 15 लाख रुपए का lumpsum कर दिया 10 साल के लिए। जैसे ही 10 साल पूरे हुए, इनका टाइम आया, इनको लगा कि अब मुझे पैसा विड्रॉल करना है। उसी समय कोई ऐसी विपदा आ गई या मार्केट में कुछ ऐसी गिरावट आ गई कि इनके जो रिटर्न्स बन रहे थे वो रिटर्न्स कम हो गए। तो इनका कहना यह है कि क्या उस समय मुझे पैसा निकालना अनिवार्य है या फिर मैं 1-2 साल मार्केट बढ़ने तक वेट कर सकता हूँ। देखिए सर, ऐसी कोई यहाँ ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि आपको पैसा उसी समय निकालना है। आपको लग रहा है पैसे की ज़रूरत है, वो एक अलग मैटर है, आप पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आपको ज़रूरत नहीं है, आप वेट कर सकते हैं मार्केट के बढ़ने का, तो बिल्कुल आप वेट कीजिए, उसके बाद पैसा निकालिएगा, कोई दिक्कत यहाँ नहीं है। आगे बढ़ते हैं। धर्मेश जी का कमेंट है, सर मेरे पास 75,000 है। ठीक है सर, आ, मेरे भांजे की शादी में देने के लिए रखे हैं। ठीक है सर, इन्होंने जो निवेश के अपना पोर्टफोलियो इन्होंने खुद से बनाया है उस पर बात करते हैं। इन्होंने जेएम का फ्लेक्सी कैप रखा है 15,000, मोतीलाल ओसवाल का मिड कैप रखा है 30,000, बंधन का स्मॉल कैप रखा है 15,000, टाटा इंडिया डिजिटल फंड रखा है 15,000। इन्होंने 75,000 का ये पोर्टफोलियो बनाया है। क्या ये फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, प्लीज़ बताइए।
देखिए सर, बिल्कुल सिंपल बात करूंगा, अगर आपने निवेश कर दिया है तो अलग बात है, और अगर निवेश नहीं किया है तो उस पर मैं थोड़ा सा डिस्कशन आपके साथ कर सकता हूं। देखिए, मैं बाकी के व्यूअर से भी ये चीज़ कहना चाहूँगा, अगर आप लोग कोई इन्वेस्टमेंट कर देते हैं ना, उसमें फिर छेड़छाड़ करना थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है। सही रहेगा कि आप इन्वेस्ट करने से पहले थोड़ा सा डिस्कशन कर लें, तो आप थोड़ा सा उसमें सही तरह से अपने पोर्टफोलियो को बना पाएंगे। एक बार आपने निवेश स्टार्ट कर दिया, एक दो साल हो गए, अब आप उसमें और फंड्स को ऐड तो कर सकते हैं, लेकिन बाकी ज़्यादा छेड़छाड़ फिर पोर्टफोलियो में होना पॉसिबल नहीं होता। फिलहाल इस पर बात करते हैं। देखिए, बहुत ज़्यादा फंड्स की ज़रूरत नहीं है, पंद्रह हज़ार पंद्रह हज़ार ऐसे की कोई ज़रूरत नहीं है। तीन सिंपल फंड्स रखिए, आपकी ड्यूरेशन जो है दस साल की है, कोई दिक्कत नहीं है। सिंपल पोर्टफोलियो बनाइए, नीट एंड क्लीन रहेगा, रिस्क भी कम रहेगा, रिटर्न्स भी बेहतर मिलेंगे। कैसे मिलेंगे उस पर बात करते हैं। देखिए, पच्चीस पच्चीस हज़ार के तीन फंड्स रख लीजिए, बहुत ज़्यादा फंड्स की ज़रूरत आपको मेरे हिसाब से नहीं है। दस साल की ड्यूरेशन है, आप क्या कीजिए, मिड कैप को रखिए, मिड कैप, मिड कैप को आप ज़रूर रखिएगा दस साल में। दूसरा फंड आप एक कैटेगरी यहाँ पर और रख सकते हैं, वो आप रख सकते हैं large cap index fund, large cap index को, लार्ज कैप इंडेक्स। इसमें क्या रहेगा, इसमें निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी, ये कंपनियां हमारी आ जाएंगी। index funds में निवेश करने से बेनिफिट ये रहेगा कि कुछ पैसा आपका, जैसे कि हम तीन जगह बांट रहे हैं, तो एक हिस्सा जो आपका पच्चीस हज़ार का रहेगा वो बड़ी कंपनियों के स्टॉक्स में जाएगा, तो रिस्क यहाँ पर कम रहेगा। तीसरी कैटेगरी आप यहाँ ऐड कर सकते हैं flexi cap. Flexi cap small cap में जाने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तीन फंड्स रख लीजिए पंद्रह पंद्रह हज़ार के। देखिए, मैं कभी भी बहुत ज़्यादा रिटर्न्स पर फोकस नहीं करता हूँ। जो मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं वो जानते हैं इस बात को कि कभी भी मैं हायर रिटर्न्स पर फोकस नहीं करता हूँ। मेरा फोकस रहता है सही रिटर्न्स पर। ज़्यादा रिटर्न्स के पीछे भागेंगे ज़्यादा रिस्की पोर्टफोलियो हो जाएगा। ज़्यादा रिस्की पोर्टफोलियो में कई बार ऐसा भी हो सकता है कि हमें रिटर्न्स नेगेटिव भी देखने को मिल सकते हैं। कोशिश करनी है अच्छे रिटर्न्स बनाने हैं, ज़्यादा रिटर्न्स नहीं। ये अच्छे रिटर्न्स के लिए अच्छा एक पोर्टफोलियो आपके लिए हो सकता है। अगर मैं रिटर्न्स की बात करूं, आपको मैं दिखा भी देता हूं मिड कैप के रिटर्न्स। देखिए यहाँ रिटर्न्स मैं आपके सामने शो करूंगा। मिड कैप mutual fund से एवरेज रिटर्न्स लगभग चौबीस परसेंट के। अब इसमें स्कीम्स अलग-अलग हैं, उन पर बात हम लोग बाद में करेंगे। अगर आपको फंड चूज़ करने में दिक्कत आ रही हो तो मेरा दूसरा चैनल भी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ मैं फंड्स के बारे में डिटेल वीडियो बनाता हूँ, आप देख लीजिएगा कि मिड कैप में आपके लिए कौन सा फंड ज़्यादा सूटेबल है। एवरेज रिटर्न्स लगभग चौबीस परसेंट के हैं इस कैटेगरी के। लॉन्ग टाइम में अच्छे रिटर्न्स ये कैटेगरी दे सकती है।
लार्ज कैप के मुकाबले ज़्यादा रिटर्न्स हैं, स्मॉल कैप के मुकाबले कम रिस्क है। तो 10 साल की ड्यूरेशन में मिड कैप आपके लिए अच्छा ऑप्शन है। आपने जो खुद से फंड चूज किया था मिड कैप कैटेगरी में, वो आपने मोतीलाल ओसवाल रखा था, इसको भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया फंड है। तो मिड कैप में आपने इस तरह से रख लिए। बाकी बात करें अगर लार्ज कैप इंडेक्स की, इस पर भी बात कर लेते हैं। देखिए large cap, large cap index, यहाँ अगर मैं औसत रिटर्न्स की बात करूं इस कैटेगरी के, तो लगभग 15% के रिटर्न्स हमें यहाँ भी देखने को मिल रहे हैं लॉन्ग टाइम में। औसत रिटर्न्स हैं इस कैटेगरी के। फंड सिलेक्शन आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसे कि आप SBI को भी देख सकते हैं, अच्छे रिटर्न्स हैं। SBI का नेक्स्ट 50 जो फंड है उसको देख सकते हैं, 51 से 100 रैंक तक की कंपनियों में आपका पैसा जाएगा, एक्सपेंस रेशियो कम रहेगा, तो ये भी एक बढ़िया ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। तीसरी कैटेगरी जो मैंने आपके लिए रखी है वो रखी है मैंने फ्लेक्सी कैप। चलिए फ्लेक्सी कैप के भी रिटर्न्स देख लेते हैं। औसत रिटर्न्स की ही बात कर रहा हूँ, कैटेगरी का औसत रिटर्न हमें क्या मिल रहा है, लगभग 18% के रिटर्न्स हमें फ्लेक्सी कैप से भी मिल रहे हैं। देखिए फ्लेक्सी कैप को रखने का बेनिफिट यहाँ ये रहेगा कि फ्लेक्सी कैप जैसे कि पराग पारिख फ्लेक्सी कैप है, मेजर एक्सपोजर लार्ज कैप में है, बाकी मिड कैप और स्मॉल कैप में भी मिल जाएगा आपको एक्सपोजर। तो रिटर्न्स फ्लेक्सी कैप से भी हमें लॉन्ग टाइम में ठीक ठाक मिलते हैं। तो आप इस तरह से पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये, ट्वेंटी फाइव के, ट्वेंटी फाइव के और ट्वेंटी फाइव के तीन जगह बांट सकते हैं और एक अच्छा पोर्टफोलियो अपने लिए बना सकते हैं। पिछहत्तर हज़ार रुपये का lumpsum 10 साल में आपको ये अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे, ज़्यादा रिटर्न्स नहीं मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं। मयूर करके कुछ कमेंट है सर का, best mutual fund for long time, please video with detail. देखिए अब लॉन्ग टाइम के लिए तो आप मिड कैप को भी रख सकते हैं, स्मॉल कैप को भी रखा जा सकता है। अगर आप मुझे अपने इन्वेस्टमेंट बताते कि आपको lumpsum करना है या आपको SIP करनी है तो ज़्यादा सुविधा होती मुझे आपके लिए वीडियो बनाने में। देखिए अगर आपको SIP करनी है और लॉन्ग टाइम का मतलब आप कितना समय की बात कर रहे हैं उसकी भी मुझे जानकारी नहीं है। अगर आपकी ड्यूरेशन 10 साल को क्रॉस कर रही है तो स्मॉल कैप ज़्यादा अच्छा है। अगर आपकी ड्यूरेशन 10 साल के आसपास है, 10 साल के अंदर है, तो मिड कैप आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। और अगर आपकी ड्यूरेशन 5 और 10 साल के बीच में है तो आपके लिए ब्लू चिप फंड्स या फ्लेक्सी कैप फंड्स ज़्यादा बेहतर है। तो इस तरह से हमें एक बेहतर पोर्टफोलियो बनाने के लिए सभी चीज़ों की जानकारी होनी ज़रूरी है। देखिए अभी कुछ लोग इन्वेस्टमेंट के लिए भी बोल रहे हैं कि हमें जो इन्वेस्टमेंट है हमारा पोर्टफोलियो बना दीजिए, हमें इन्वेस्टमेंट का पता नहीं है कि कहाँ से करना है, कैसे करना है। देखिए बहुत जल्दी मैं भी आपके लिए कुछ इस तरह की एक फैसिलिटी समझ लीजिए आज लेकर आने वाला हूँ, जिसमें आप मेरे थ्रू भी mutual fund में निवेश कर पाएंगे। लेकिन अभी थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। जब भी वो आपका मैं इस तरह से स्टार्ट कराऊंगा तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, कहीं और मैं आपको लिंक नहीं दूंगा, किसी को व्हाट्सअप नहीं करूंगा, कुछ नहीं करूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, उसके थ्रू आप इन्वेस्ट कर पाएंगे। आपका जो भी पोर्टफोलियो होगा वो मेरे पास शेयर हो जाएगा, मैं देख सकता हूं कि आप कहां कहां इन्वेस्ट कर रहे हैं, किस तरह से कर रहे हैं। तो उसके लिए भी हम लोग डिस्कस करेंगे आराम से।
फिलहाल यहाँ बात करते हैं। देखिए अगला सवाल है साधन कुमार सेन जी का, सर मेरा पोर्टफोलियो रिव्यू कीजिए। इन्होंने मुझे कई बार मुझे इन्होंने कमेंट किया है। देखिए स्मॉल कैप इन्होंने रखा है निपॉन इंडिया, साथ ही साथ क्वांट स्मॉल कैप इन्होंने रखा है, ठीक है। फ्लेक्सी कैप आपने अच्छा रखा है पराग पारिख का, आईसीआईसी प्रूडेंशियल का ब्लू चिप आपने रखा है, ठीक है सर। मोतीलाल ओसवाल मिड कैप रखा है। ये सब mutual funds में निवेश किए हैं। तो फंड्स कैसे हैं सर? बहुत अच्छे फंड्स हैं, सभी फंड्स अच्छे हैं। ये फंड्स आपको अगर आपकी ड्यूरेशन 10 साल के आसपास है तो आपको बढ़िया रिटर्न्स बना कर देंगे। 10 साल से ज़्यादा के लिए इन्वेस्टमेंट है तो भी रिटर्न्स आपको बढ़िया ही मिलेंगे, क्योंकि आपका जो पोर्टफोलियो है वो पूरी तरह से एकदम सही है, कोई दिक्कत यहाँ नहीं है। अगला comment, sir Aditya Birla Sun Life PSU fund कैसा है इन्वेस्टमेंट के लिए? देखिए पीएसयू फंड ये एक थीमेटिक फंड है, हमारे पैसे को पीएसयू कंपनीज में निवेश करता है। थोड़ा सा इस फंड के बारे में डिटेल में अगर आप जानना चाहते हैं तो थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं आदित्य बिरला पीएसयू फंड के बारे में। देखिए थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं, रिटर्न्स वगैरह पर बात कर लेते हैं। लास्ट के वन ईयर के रिटर्न्स आप देख सकते हैं 58% तक गए हैं। थ्री इयर्स के जो रिटर्न्स हैं 37.89 है। फाइव इयर्स के रिटर्न्स हम देख नहीं पाएंगे क्योंकि अभी पाँच साल चलते हुए इस फंड को नहीं हुए हैं। सिंस इंसेप्शन रिटर्न्स लगभग तीस परसेंट के हमें देखने को यहाँ से मिल रहे हैं। फंड का एक ओवरव्यू आपके सामने मैं रख देता हूँ। देखिए फंड साइज पाँच हज़ार नौ सौ पैंतालीस करोड़ का है। तीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को ये फंड लॉन्च हुआ था। बाकी एनएवी इसकी लगभग अभी चौंतीस रुपये की हमें देखने को मिल रही है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट इसमें पाँच सौ रुपये से किया जा सकता है। चलिए थोड़ा आगे बात कर लेते हैं होल्डिंग्स पर। ये देखनी थोड़ी सी ज़रूरी है हमारे लिए। देखिए State Bank of India, NTPC limited, ONGC, Power Grid Corporation में, गेल में, PNB housing, Coal India, Life Insurance Corporation, Bank of Baroda, Bharat Electronics, इन कंपनियों में ज़्यादा पैसा निवेश किया जा रहा है। इन कंपनियों को देखकर आप आइडिया लगा सकते हैं कि ये फंड कैसा है, कैसी परफॉर्मेंस इसकी फ्यूचर में रह सकती है। सेक्टर्स को आप देखना चाहें तो आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ है, एनर्जी में, finance में, इन सेक्टर्स में ज़्यादा पैसा निवेश किया जा रहा है। एनर्जी का सेक्टर है, आने वाले टाइम में ग्रोइंग है काफ़ी, तो ऐसा है यहाँ से रिटर्न्स आपको फ्यूचर में अच्छे देखने को मिल सकते हैं। बने रहिएगा फंड में लंबे समय के लिए, फंड की परफॉर्मेंस आपको फ्यूचर में अच्छी देखने को मिल सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, जो कि हमारा आज का लास्ट सवाल है। सर दो लाख रुपए का lumpsum करना है, प्लीज़ तीन टॉप फंड्स SBI में नेक्स्ट ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव ईयर्स के लिए। देखिए बीस से पच्चीस साल की ड्यूरेशन है, अच्छी ड्यूरेशन है आपकी, लेकिन ज़रूरी है आपको SBI में ही निवेश करना, आप किसी और में भी जा सकते हैं, लेकिन SBI में ही अगर निवेश करना चाहते हैं, दो लाख रुपए का lumpsum है, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपकी ड्यूरेशन बहुत शानदार है। देखिए आपको यहाँ कुछ फंड्स मैं बताऊंगा जिनकी परफॉर्मेंस लॉन्ग टाइम में आपको अच्छी मिलेगी, आप चाहें तो उनको पैसे को अपने हिसाब से आप बांट सकते हैं। सबसे पहले लॉन्ग टाइम के लिए आप SBI का contra fund देख सकते हैं।
contra fund. देखिए एसबीआई के स्मॉल कैप में तो आप निवेश नहीं कर पाएंगे, वहां lumpsum अभी फिलहाल बंद है। एसबीआई का कॉन्ट्रा फंड आप देख सकते हैं। दूसरे फंड की बात करूं, एसबीआई का आप एनर्जी वाला जो फंड है उसको देख सकते हैं, क्योंकि एनर्जी की ज़रूरत तो हमें अगले 20-25 साल तक रहनी ही है। तीसरे फंड की बात करूं, एसबीआई का लार्ज एंड मिड कैप, इस फंड को आप देख सकते हैं। ये तीनों जो फंड्स हैं बढ़िया हैं। अगर एक मिड कैप कैटेगरी के फंड की बात करूं स्पेशली, तो फिर आ जाएगा एसबीआई का मैग्नम, एसबीआई मैग्नम को आप देख सकते हैं। ये चार फंड्स हैं, चारों की परफॉर्मेंस बहुत शानदार है। अगर आप lumpsum करना चाहते हैं तो चारों को आप देख सकते हैं। बाकी डिटेल वीडियो आप चाहते हैं उसके लिए मेरा दूसरा चैनल है, वहां आप देख सकते हैं। आपको फंड्स के बारे में डिटेल वीडियो वहां देखने को मिल जाएगी। और अगर अभी नहीं मिली है तो आने वाले कुछ टाइम में मिल जाएगी, क्योंकि वीडियो वहाँ रेगुलरली अपलोड अब हो रही हैं। सभी फंड्स की डिटेल वीडियो वहाँ मैं धीरे धीरे अपलोड कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये कुछ कमेंट्स थे जो मैंने आज की वीडियो के लिए पिक किए थे। आपके मन में भी कोई दुविधा हो बेझिझक कमेंट मुझे कर दीजिएगा। हो सकता है कि अगली ही वीडियो में मैं आपके कमेंट पर भी थोड़ा सा डिस्कशन यहाँ करूँ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूँगा। बाकी दोस्तों रिकमेंडेशन नहीं है, केवल educational पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है, क्योंकि mutual fund का जो भी निवेश है बाजार जोखिमों के अधीन होता है, इसलिए जब भी निवेश करें अपने रिस्क tolerance को ज़रूर देखें। बाकी वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।